नमस्ते, हापी नवरातराज, जैमाता दी आज की विडियो, सीरीज का अंजाम है, कौन सी सीरीज का अंजाम है? नमबर वन से रिलेटेड, प्रोफेशनल्स, वो प्रोफेशन्स जो आपके लिए बहुत बहुत अच्छे हो सकते हैं अगर आपका डेस्टीनी नमबर वन है, तो कौन से प्रोफेशन्स में आपको काम करना अच्छा रहेगा? या जो आप प्रोफेशन्स कर रहे हैं, इन से ताल मिल खाते हैं कि नहीं? दूसरी चीज हम इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आपका बर्थ नमबर एक है, उननिस है, अठाईस है, तो भी आप इससे कहीं न कहीं ताल मिल जरूर खाएंगे, मतलब आप कहीं न कहीं रिलेट करेंगे, रेजोनेट करेंगे आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं दो चीज़ें डिसकस करूँगी, पहली चीज, कौनसे प्रोफेशन हैं जो आपके लिए वाकई में कारगार रहेंगे, यानि उन प्रोफेशन को चूज करना अच्छा रहेगा अगर आप एक स्टूडेंट हैं, कॉलेज में हैं और अभी येट टू डिसाइड प्रोफेशन में हैं, तो आपके लिए कौनसे अच्छे रहेंगे, आपके ट्रेट्स बैसे जनरली क्या होते हैं, वहां से हम शुरू करेंगे लास्ट में मैं आप से बात करूँगी पाँच ऐसी एडवाइज़ जो बहुत पावर पैक्ड एडवाइज़ हैं, और अगर आप उनको अमल में लाते हैं, उनको सूचते हैं, समझते हैं, तो बहुत हद तक आप अपनी प्रोफेशनल जिंदगी में, वह कहते हैं परेशा अगर आपका destiny number one है, तो कैसे calculate होगा, आप यहीं पर pause करते हो और आपको समझ में आ जाएगा, date of worth, month of worth और year of worth का sum total, single digit में जब हम लेकर आते हैं, वो one बनता है, यहां आपका one है, तूसरी चीज़ अगर आपका worth number one है, या 19 है, या 28 है, तो भी आप इसी category में आते हैं, as number one, आपकी कुछ बहुत कमाल की खूबियां हैं, कौन सी खूबियां हैं, तो आप खूबियों की बात कर ली जाए, आपके ना leadership skills कमाल के हैं, one कहते हैं एक अकीला ही काफी है, वो उस तरह की leadership skills होते हैं आपके, बहुत ambition कूट कूट कर भरा होता है, कि कुछ बढ़ा करना है कुछ मतलब जस दुनिया बदलनी है, उस तरह का ambition, एक true pioneer की बतारा आप काम करते हैं, आपके मन में यह होता है कि बस मैं एक कहते ना दूर दर्शिता से भरे होते हैं, आप चीजों को छोटा नहीं सोचते हैं, आप हमेशा बड़ा सोचते हैं, और दूसरी चीज, आप नई चीजें, नई रास्ते लेकर आऊंगा, जिसकी बदालत मैं बहुत सारे लोगों को employment दे पाऊं और मैं बहुत सारे लोगों का भला कर पाऊं, विकुज आपके अंदर जग का भला करने की एक अलग सी कीड़ा है, एक छोटी सी चीज ज़रूर मैं कहना चाहूंगी, जि profession, लेकिन कही न कही एक dissatisfaction रहती है, because आपका रास्ता exactly clarity के साथ 28 साल के बाद ही आता है, 28 के बाद आपको समझ में आता है कि हाँ, ये है और ये मुझे करना है, तो चलिए जी अब बात की जाए, ऐसे कौन से professions हैं, कौन से नयाग professions हैं, जो आपके लिए वाकरी में कमाल का का कर सकते हैं, और आप अपना life purpose जिसके लिए आए हो, वो बहुत fruitfully उसको पोन ताहसे पोन कर पाईए, तो सबसे पहला profession आता है, नए ventures को create करना, नए businesses को create करना, या as an entrepreneur नए चीज़ों को start करना, यानि आप किसी business के, किसी काम की, कई किसी नए चीज के आगाज करते हैं, उस बहुत से लोगों को समोहित कर सकते हैं, और एक साथ जूडते हुए आप उनको एक दिशा की तरफ ले जा सकते हैं, तो आपकी leadership जो है as such, अगर आप politics में जाते हैं, तो आपको definitely बहुत फली भूत होगी, third point पे आते हूँ, आप ए consultant मार्ग दर्शक का काम कर सकते हैं, बहु करते भी हैं, तो बहुत बार मन मुटाव टकरार रहते हैं, विकॉस आपको किसी के नीचे काम करना अच्छा नहीं लगता, तो ऐस सच आप अगर consultancy का कोई ऐसा काम लेते हैं, जिसमें आप as consultant काम कर रहे हैं, दूसरों को दिशा दिखा रहे हैं, या उनके businesses को आगे ले जा का, आपको fit body का शुरू से ही एक रहता है, कि मुझे बस अपनी fitness पे बहुत ध्यान देना है, और मैं अपने देश के लिए कोई medal लेकरा हूँ, अपने state के लिए कोई medal लेकरा हूँ, अपने city के लिए कोई medal लेकरा हूँ, अपने school के लिए कोई medal लेकरा हूँ, college के लिए ले और किसी सिंपल सी चीज़ को एक अलग एंवल से देखते हुए उस प्रॉब्लम का सोलूशन ढूंड निकालते हैं और बड़े अराम से दे देते हैं तो ऐसे में आप इनोवेटर्स होने का काम भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं नेक्स्ट आता है मिलिटरी ओफिसर्स का आपकी लिए देश से जो प्यार है ना वो कूट कूट कर भरा हुआ है अब भले ही वो आर्मी हो एयर फोस हो नेवी हो लेकिन आपके मन में हमेशा से रहा है जजबा मेरा देश मेरा भारत मतलब जिस भी कंट्री से आप हैं आपको अ पैसे की काफी अच्छी समझ है और आप पैसे को multiply कैसे किया जाए किस तरह उस पैसे को multiply करके बहुत सारे अलग-अलग avenues में डाला जाए वो as a financial advisor भी आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं आठवा profession आता है authors का writers का आप जो लिखते हैं दिल से लिखते हैं साथ में दिमाग का भी इस्तेमाल करते हैं ऐसा नहीं कि सिरफ creativity वाले लोग सिरफ दिल से लिखते हैं आप लोग दिल के साथ साथ क्योंकि दिमाग का इस्तेमाल करते हैं तो जो आप लिखते हैं वो बहुत ह दुन्या में आपकी awareness knowledge रहती है, कौन से कानून, कौन से कानून, किस तरह से किस की मदद कर सकते हैं, तो आप दूसरों के लिए, उनकी rights को दिलवाने के लिए भी आप as a lawyer काम कर सकते हैं, दस्वाप profession आता है, orator का या motivational speaker का, stage पर आपकी हाथ में माइक दे दिया जाए, तो ऐस कैसा हो सकता है, कि जो सामने वाले दर्शक हैं, वो आपको एक टक ध्यान से क्यों ना सुने, प्लस बहुत अच्छे से motivate हो, और बोले हाँ ये बंदा बोलता बहुत अच्छा है, या ये बंदी बोलती बहुत अच्छी है, last profession पर आती हूं, 11 profession और वो है architecture का profession, designing आपकी दिमा बनाया जा सकता है, उस area में भी आपका पूरा पूरा दृष्टी कोंड रहता है, अब हम बात करने वाले हैं, कौन से ऐसे 5 power packed points बताऊंगी, दिल पे मत लीजेगा, क्योंकि उसमें से एक point आप दिल पे लेने वाले हैं, for sure, तो 5 ऐसे points हैं, जिनको अगर आप ध्यान में रहती है, वो restlessness रहती है, वो थोड़ी कम रहेगी, तो पहला point क्या है, आपको partnership सवाइड करने चाहिए, आप बहुत stubborn है, मतलब थोड़ी से जिद्धी है, थोड़ी से ideal है, और एक साथ मिलकर जब काम करने की बात आती है, तो आप दूसरे का point of view थोड़ा कम समझते हैं, क्य मैं अपना point of view समझा दों, क्योंकि मैं बिलकुल सही हूँ, तो कहते हैं इसलिए बहुत ज़रूरी है आपके लिए जब भी कोई काम करें, तो आप अपने नीचे employees रखते हुए करें, partnership में आप काफी हद तक परिशान रह सकते हैं, दूसरी चीज, आपको forceful नहीं होना है, एक नमबर सूरे का नमबर है, सूरज को देखा है, सुबह का सूरज कितना सुनदर लगता है, शाम का ढळलता सूरज भी कितना सुनदर लगता है। तो फिर परिशानी आ जाएगी तो ऐसे में आपको forceful नहीं होना दिल में इतना प्यार है सब के लिए इतना सब कुछ करते हो दुनिया के लिए जीते हो सब के लिए काम करते हो देश का ध्यान है लोगों का ध्यान है जबरदस्ती से कहते हैं हमेशा strict teacher बनके रहने की ज़रूरत नहीं है समझ है आई? अब आजाते है third point पे आग अपनी self care को सबसे ज़्यादा ignore करते हो दुनिया भर की मैंने कहाना परवा है सब की आसपास की लोगों की सब की परवा है खुद की care का जब time आता है कहां चली जाती है समय से उठो, समय से खाना खाओ भोजन को side line मत करो ये मत सोचो कि अब काम ज़रूरी है भोजन बाद में हो जाएगा शरीर है तो काम है इसलिए बहुत ज़रूरी है आपके लिए अपनी health का थोड़ा सा ध्यान रखा जाए अब मैं आ जाती हूँ चोथे point पे और वो है micromanaging का मतलब हर चोटी चीज के घुस घुस के end तक जाना समझना और फिर उसको काम करना मतलब आपकी आदत है बहुत अच्छी बात है आप हर चीज की तह तक जाते हो बहुत अच्छी बात है आपकी vision tunnel vision है बहुत अच्छी बात है लेकिन आप जिनके साथ involved है जिनके साथ काम करते हैं जिनके साथ दिन भर बिताते हैं आपको कैसे समझ में आए कि वो लोग tunnel vision वाले नहीं है वो लोग बाल की खाल तक नहीं जाते वो लोग हर चीज को गहराई से नहीं देखते बहुत से लोग सिरफ सतह पर जीते हैं तो ऐसे में आप forcefully उनको micromanage मत किया करो ठीक है मुझे पता था ये चीज थोड़ी सी खराब लगेंगी आपको बट आपी के फाइदे की बात है अब मैं आजाते हैं वो लास्ट पॉइंट पे और वो है जो आपको feedback मिलते हैं जो suggestions मिलते हैं उनको ignore मत किया करो कई भार कहते हैं कोई इंसान आपके सामने ही हो तो कहना ही पाता ही लेकिन अगर धीरे से कोई एक suggestion देता है या कुछ बोलता है उस time तो आप शायद नहीं लेंगे लेकिन मैं जरूर कहूंगी कि उसके बाद पूरा दिन 24 घंटे आप थोड़ा असा उसके बारे में दिमाग लगाई और सोचे उस इंसान ने ऐसा क्यों कहा ऐसी क्या चीज़ थी जो शायद आपको नजर नहीं आ रहे हो और शायद आपकी tunnel vision से आपको वो एक ही area नजर आ रहा हो और बाकी की पूरी picture नजर नहीं आ रहे हो तो ऐसे में कोशिश किया करिए कि suggestions को हलके में मत लिया करिए तो ये हो गई हमारी number one की video and I am very sure आपको ये video बहुत पसंद आई होगी comment box में आकर please बताईएगा कौन से ऐसे professions हैं जो आप as number one कर रहे हैं और कौन से ऐसे या maybe more than one या more than two कर रहे हैं आपका बहुत तही दिल से आभार शुक्रिया thank you so much God bless you